वैज्ञानिकों का मानना है कि अगला भूकंप यहाँ पर हो सकता है, होने की संभावना है। सबसे बड़े भूकंप जो हैं वो प्लेट्स के बाउंड्री में आते हैं। तो इसका कारण ये है कि जो धरती पे जितने भी प्लेट्स हैं ये तो हमेशा ये मूव करते रहते हैं और जब भी इनका कोलिजन होता है तो बॉर्डर पर जो है बड़े बड़े भूकंप होते हैं। तो ये सारी दुनिया में यही स्थिति है। जैसे टर्की में हमने देखा है कि दो तीन प्लेट्स का वहाँ जो संगम था वहीं पर जो है ये जो बड़ा भूकंप 7.8 मैग्नीट्यूड का हमने देखा था। तो अभी भारत की अगर बात करते हैं तो भारत का सबसे मेजर जो प्लेट बाउंड्री है वो है हिमालय का क्षेत्र, क्योंकि हिमालय का जो बेल्ट है वो एक प्लेट बाउंड्री है बिटवीन इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट, इन दोनों प्लेट्स के जो बीच में जो बाउंड्री है। और इसी कारण हिमालय में अभी पहले भी हमने देखा है बहुत बड़े भूकंप जिसे हम ग्रेट Earthquake कहते हैं। तो ग्रेट Earthquake का मतलब होता है जिसका जिसकी तीव्रता जो है आठ से अधिक हो। तो इस तरह के हमने अभी तक चार बड़े भूकंप देखे हैं। एक था 1897 में जो शिलोंग में हुआ था, और उसके बाद 1905 में कांगड़ा हिमाचल में हुआ था, उसके बाद 1934 बिहार नेपाल बॉर्डर और 1950 असम में हुआ था। तो ये चार बड़े भूकंप जो हैं ऑलरेडी हम देख चुके हैं। लेकिन ये जो 1950 असम Earthquake के बाद हिमालय में कोई बड़ा भूकंप अभी तक देखने को नहीं मिला है। तो यही कारण है कि जो वैज्ञानिक हैं इनका समझना है कि क्योंकि भारत का प्लेट तो अभी हिल रहा है और जब तक ये चलता रहेगा तो स्ट्रेस तो डेवलप होगा ही। तो यही कारण है हमारा मानना कि जो हिमालय बेल्ट है इसमें बहुत सारा स्ट्रेस अभी जमा हुआ है और ये स्ट्रेस रिलीज जो है छोटे छोटे भूकंप से नहीं होता है। तो एक आध जो है ग्रेट Earthquake भी वो उसका होना जरूरी है, तब जाकर के स्ट्रेस जो है पूरी तरह से रिलीज हो सकता है। और अभी अगर हम गौर से देखें तो हिमाचल और जो नेपाल है, वेस्टर्न नेपाल है, तो इसके बीच में जो क्षेत्र है जिसमें Uttarakhand भी पड़ता है, तो इसमें जो है अभी तक पिछले सौ साल से भी ज़्यादा अभी गुजर गया है वक्त, कोई बड़ा भूकंप यहाँ नहीं हुआ है। जो छोटे मोटे हुए हैं लेकिन हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं। तो यही कारण है कि इस क्षेत्र को सेस्मिक गैप कहते हैं और वैज्ञानिकों का मानना है कि अगला भूकंप यहाँ पर हो सकता है, होने की संभावना है। तो ऐसा नहीं है कि बाकी जगहों में नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है। हिमालय का जो हर क्षेत्र जो है सेस्मिक हैजार्ड मैप में जो है चार या पांच जोन में आता है, यानी हाईएस्ट हैजार्ड लेवल में आता है। तो वैसे तो भूकंप कहीं भी हो सकता है हिमालय में, लेकिन क्योंकि यहाँ पर एक गैप हमने देखा है जहाँ पे अभी शायद एनर्जी रिलीज नहीं हुआ है, तो इसी कारण से हमारा मानना है कि यहाँ पर एक ग्रेट Earthquake या बड़ा भूकंप यहाँ पर हो सकता है।